दोस्तों, ये है Wanbo का एक और नया प्रोडक्ट। ये एक पोर्टेबल projector है और इसकी खासियत ये है कि ये Netflix Certified है। बहुत सारे प्रोजेक्टर्स जो मार्केट में अवेलेबल हैं वो एक बेसिक सिस्टम के साथ में आते हैं, या फिर आपको जो HDMI port है उसमें आपको अमेज़न का फायर टीवी स्टिक या फिर कोई भी अन्य टीवी स्टिक्स कनेक्ट करना है, उसके बाद में उसे यूज़ करना है। लेकिन इस projector में सब कुछ बिल्ट इन आता है और क्योंकि आज की तारीख में ज़्यादा करके लोग Netflix यूज़ करते हैं तो सर्टिफाइड Netflix मिलना projector में बहुत ही रेयर है। इसमें दिया हुआ है। ये है Wanbo TT। अगर आप ये projector ख़रीदना चाहते हैं या फिर कोई भी अन्य Wanbo के projector ख़रीदना चाहते हैं, व्यू प्रोडक्ट करके लिंक है स्क्रीन के ऊपर आपको दिख जाएगा, उसे टैप कीजिए और वहाँ से आप Wanbo के प्रोजेक्टर्स खरीद पाएंगे। चलिए इस वीडियो में मैं आपको इस TT projector की अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ और इसे चेक भी करते हैं, देखते रहिए। तो चलिए इस बॉक्स की अनबॉक्सिंग करते हैं। स्पेक्स यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, full HD resolution, auto focus, dual band WiFi और लो फैन नॉइज़। बॉक्स पर आप देख सकते हैं कि Netflix का लोगो है। ये यूट्यूब और Prime वीडियोस भी प्ले कर सकता है, Dolby ऑडियो सपोर्ट के साथ में आता है। तो चलिए जो बॉक्स है इसे मैं खोल देता हूँ। बॉक्स के अंदर ये कुछ बुकलेट है, वारंटी कार्ड है, यूज़र मैनुअल दिया हुआ है। ये है projector, ये ब्लैक कलर का है, ये देखिए ऐसा दिखता है। इसके अलावा बॉक्स में ये है पावर, ये है पावर केबल, एक रिमोट भी दिया हुआ है। इस रिमोट पर देख सकते हैं कि डेडिकेटेड बटन्स दिया हुआ है, Netflix, YouTube, Prime Video और ओपन ब्राउज़र। अब ये जो projector है ये अपना ही सिस्टम रन करने वाला है। वैसे जो बैटरीज है रिमोट के लिए ये बॉक्स के अंदर नहीं दिया हुआ है। ये देखिए, ये है projector, ये लेंस है। नीचे यहाँ पर अगर आप चाहें तो ट्राइपॉड को अटैच कर सकते हैं और रबर पैडिंग भी दिया हुआ है अगर आपको इसे टेबल पे रखना है तो। इसके ऊपर यहाँ पर एक बटन दिया हुआ है और पीछे DC in, USB port, HDMI और हेडफोन जैक दिया हुआ है। ये लीजिए जो projector है इसे मैंने यहाँ पर ट्राइपॉड स्टैंड पे लगा दिया है और इस रूम में देख सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट कर रहा है। इसे ऑन करने के बाद मुझे ये डिफ़ॉल्ट स्क्रीन मिला हुआ है, होम पेज कह सकते हैं। और ये जो projector है इसने ऑटोमेटिकली जो फोकसिंग था प्लस जो एडजस्टमेंट्स था वो इसने कर दिया है। तो आपको बेसिकली कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ये जो प्रोसेस है ये ऑटोमेटिक है। ये देखिए, ये इस प्रकार से ऑटोमेटिकली एडजस्टमेंट्स कर रहा है और खुद ही फोकस करेगा जो शार्पेस्ट पॉइंट है। ये देखिए इसे मिल गया है और अब ये इसे यूज़ कर रहा है। अगर आपने इस projector को थोड़ा सा मूव किया तो ये ऑटोमेटिकली फिर से वो जो प्रोसेस है वो करने वाला है। तो मैं फ़िलहाल जो रिमोट दिया हुआ है उसे यूज़ कर रहा हूँ नेविगेशन के लिए और देख सकते हैं कि ये सारे ऑप्शंस हैं, Netflix है, YouTube, YouTube Kids, Facebook, Prime videos भी है, अमेज़न Prime वीडियोज़ अगर आप उसे यूज़ करना चाहते हैं। स्क्रीन कास्ट कर सकते हैं, मतलब कि आपके पास जो स्मार्टफोन है उसे कनेक्ट कर सकते हैं, कास्टिंग कर सकते हैं। होम शेयर का भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो मैं फ़िलहाल सेटअप कर लेता हूँ वाईफाई का। तो मैंने अब वाईफाई कनेक्ट कर दिया है और अगर आपके पास Netflix का अकाउंट है या फिर जो Prime वीडियोज़ है उसका अकाउंट है अमेज़ॉन प्राइम, उसे आप ऐड कर सकते हैं और जो कंटेंट है यहाँ पर आपको दिख जाएगा। और मैं यहाँ पर यूट्यूब में जाता हूँ और यूट्यूब का जो कंटेंट है वो प्ले करने की कोशिश करता हूँ। अच्छी बात यह है कि आउट ऑफ द बॉक्स आप डायरेक्टली अपने आप को एंटरटेन कर पाएंगे, आपको किसी भी एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे एडिशनल HDMI पोर्ट दिया हुआ है, अगर आप चाहें तो वहाँ पर टीवी स्टिक कनेक्ट कर सकते हैं या फिर कोई भी अन्य डिवाइस HDMI डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं और जो कंटेंट है वो इस projector पर देख पाएंगे। मैं यहाँ पर मेरा ही ये वीडियो प्ले करता हूँ। वैसे साउंड क्वालिटी इसकी काफ़ी बढ़िया है और अच्छी चीज़ ये है कि इसमें बिल्ट इन स्पीकर दिया हुआ है, तो इसकी जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है।
दोस्तों ये है क्यूबो ब्रांड का एक और प्रोडक्ट।
ये देखिए,
डूज एंड डोंट्स और उसके बाद
तो मैंने जो लाइट्स है इसे ऑन कर दिया है और ये देखिए ये इस प्रकार का दिखता है। वैसे आमतौर पे जो प्रोजेक्टर्स हैं इन्हें आप अंधेरे में ही यूज़ करते हैं, लाइट के साथ में यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन इनकेस अगर आप लाइट के साथ में इसे यूज़ कर रहे हैं तो ये देखिए ऐसा दिखने वाला है। मैं एक और लाइट सोर्स को ऑन करता हूँ ताकि ज़्यादा लाइट हो जाए। अभी भी जो projector है जो प्रोजेक्ट कर रहा है वो मैं देख पा रहा हूँ, तो काफ़ी अच्छा है। मैं लाइट को बंद करता हूँ और सडनली आपको जो क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया लगने वाली है। आमतौर पे ऐसा होता है। ये देखिए अब जो क्वालिटी है एकदम इम्प्रेसिव लेवल की है। तो ये भी एक काफ़ी बढ़िया projector है जिसके लिए आप जा सकते हैं। Netflix Certified है और मैं होम स्क्रीन में जाता हूँ, ये देखिए और ये देखिए, और ये है projector के options, setup, picture mode, audio, Bluetooth, network, focus. तो यहाँ से भी आप काफ़ी चीज़ें projector की कंट्रोल कर पाएंगे। ये जो LCD projector है इसका जो मैक्सिमम प्रोजेक्शन साइज़ है ये है 120 इंचेस। ये Widevine L1 support के साथ में भी आता है जो कि बहुत ही रेयर है प्रोजेक्टर्स में। इसमें 5 वाट के दो स्पीकर्स दिया हुआ है। जो ऑडियो की क्वालिटी है डिसेंट है। ये UHD 4K support के साथ में भी आता है, लेकिन जो नेटिव रेजोल्यूशन है वो है 1080p। तो ये बहुत ही कॉम्पैक्ट सा projector है, आप इसे आसानी से कहीं पर भी ले जा सकते हैं और इसका जो परफॉर्मेंस है ये भी काफ़ी अच्छा है। अब ये जो projector है इसका प्राइसिंग हायर साइड में है। इसका जो प्राइसिंग है ये है thirty two thousand nine hundred and ninety nine rupees. ये अमेज़न पर अवेलेबल है, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।